Hello friends, Tally tutorial series की इस वीडियो में आप लोग का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग बहुत ही अट्रैक्टिव फीचर टैली के सीखेंगे जिसका नाम है Reorder Level, जिसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में ROL भी कहते हैं। ROL को कैसे यूज करेंगे टैली में, उसका एडवांटेज क्या है, उसको कॉन्फ़िगर कैसे करेंगे और उसका रिपोर्ट कैसे देखते हैं, इन सारी चीज़ों को डिटेल में इस वीडियो के अंतर्गत सीखेंगे। इसलिए इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा। वीडियो स्टार्ट करने के पहले मैं शिव, Ideal Technical में आप लोग का स्वागत है। यदि आप MS office accounting में Tally designing programming web developing में मास्टर और एक्सपर्ट होना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और मेरी वेबसाइट www.idealtechnical.in को भी विजिट करिएगा और वहां पे भी मेरी सारी वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। Reorder Level का यूज करने के पहले हम उसको समझ लेते हैं कि Reorder Level होता क्या है, जिसको शॉर्ट फॉर्म में ROL कहते हैं। इसे नाम से ही स्पष्ट है, फिर से ऑर्डर देना, पुनः ऑर्डर देना। <clears throat> Reorder Level के अंतर्गत हम किसी भी स्टॉक आइटम के उस क्वांटिटी को सेट करते हैं जिस क्वांटिटी के नीचे जैसे ही हमारा यह स्टॉक आइटम हो, टैली हमें इन्फॉर्म करे कि आपका स्टॉक खत्म होने वाला है, या जिससे आउट ऑफ स्टॉक या स्टॉक के खत्म होने की स्थिति से बचा जा सके। इसको हम <clears throat> अब हमें कितनी क्वांटिटी सेट करना है, इस चीज़ को हम कैसे डिसाइड करेंगे, ये बिल्कुल जो कंपनी का मैनेजमेंट है या कोई अगर शॉपकीपर है वो डिसाइड करेगा। एक एग्जांपल से इस चीज़ को हम बेटर तरीके से समझ सकते हैं। जैसे कोई एक कंप्यूटर शॉप की दुकान है और वहाँ पे टैली का यूज किया जा रहा है और उसका कीबोर्ड लगभग एक दिन में 10 कीबोर्ड वो बेच देता है। तो अब Reorder Level को सेट करने के लिए अब ये अनुमान लगाएगा कि जब भी हमें कोई कीबोर्ड खरीदना होता है तो हमें 2 से 3 दिन लग जाता है, तो हमें कितना Reorder Level सेट करना होगा। इसके लिए अगर वो 2 दिन में नया माल आता है और 10 पीस कीबोर्ड उसका डेली कवरेज है, तो कम से कम उसको 30 पीसेस कीबोर्ड उसका लिमिट हमें सेट करना पड़ेगा कि 30 पीसेस कीबोर्ड यदि कम होता है तो टैली मुझे इन्फॉर्म करे कि इस स्टॉक आइटम की शॉर्टेज होने वाली है और दुकानदार उसको ऑर्डर दे दे। इस तरीके से कंपनी को लॉस या आउट ऑफ स्टॉक की स्थिति से बचा जा सकता है, जिससे कंपनी को नुकसान नहीं होगा। हमारी जो कंपनियां हैं उनको नेचर वाइज दो तरीके से हम इसको बांट सकते हैं। पहला है एक प्रोडक्शन टाइप का और दूसरा ट्रेडिंग। प्रोडक्शन जो वहाँ पे किया जाता है, जिस कंपनी में प्रोडक्शन किया जाता है वहाँ पे रॉ मटेरियल यूज किया जाता है। यदि रॉ मटेरियल नहीं होगा तो प्रोडक्शन नहीं होगा। तो रॉ मटेरियल ख़त्म होने के पहले ही टैली इन्फॉर्म कर दे कि रॉ मटेरियल ख़त्म होने वाला है, आप उसको मंगा लीजिए, जिससे कंपनी का प्रोडक्शन बंद नहीं होगा और कंपनी का लॉस नहीं होता। ये तो प्रोडक्शन टाइप वाली कंपनी के लिए ROL का यूज हो सकता है। दूसरा, जो ट्रेडिंग करती हैं कंपनियां, यानी ट्रेडिंग के अंतर्गत वे आती हैं जो कि जो माल खरीदती हैं उसी को बेच देती है। जैसे कंप्यूटर शॉप हुआ, ये शॉप जो है वो जो सामान खरीदती है उसी को बेच देती है, मैन्युफैक्चरिंग नहीं करते हैं। कभी कभी ऐसा होता है कि कोई भी स्टॉक आइटम ख़त्म हो गया होता है और दुकानदार को मालूम होता नहीं है। जब कोई कस्टमर आता है, जब उस स्टॉक आइटम की मांग करता है, दुकानदार उसको देखता है तो वो स्टॉक आइटम होता नहीं है, जिससे दुकानदार को लॉस होता है। उसके साथ साथ उस दुकान की गुडविल भी खराब होती है। इस चीज़ को बचने के लिए अगर ROL reorder level का यूज़ किया गया है तो इस सिचुएशन से बचा जा सकता है। तो इनको हम कैसे टैली में करेंगे, तो चलते हैं टैली स्क्रीन में, हम इस चीज़ को देखते हैं। टैली स्क्रीन पे हम आ गए हैं। Ideal Technical नाम की एक कंपनी हमने पहले से बना लिया है। अब हम इसको Reorder Level को एक्टिव करने के लिए हम F11 और F2 press करते हैं तो हमारे सामने एक स्क्रीन आएगी और यहाँ पे इनेबल परचेज ऑर्डर प्रोसेसिंग और इनेबल सेल्स ऑर्डर प्रोसेसिंग पे यस करते हैं और Ctrl+A से स्क्रीन को सेव कर लेते हैं। सेव करने के बाद इन्वेंट्री इन्फो में जाते हैं और एक स्टॉक आइटम बनाते हैं। हमने पहले से कीबोर्ड स्टॉक आइटम बना लिया था, तो कीबोर्ड आप भी बना लीजिए। बनाने के बाद हम इन्वेंट्री इन्फो के अंदर एक ऑप्शन आएगा Reorder Level. Reorder level में आप स्टॉक ग्रुप सेलेक्ट करेंगे और स्टॉक ग्रुप के अंदर या तो फिर स्टॉक आइटम भी सेट कर सकते हैं सेलेक्ट। तो मान लीजिए कीबोर्ड, अब कीबोर्ड के लिए जैसे हमने कीबोर्ड को सेलेक्ट किया, हमारे सामने एक स्क्रीन खुली। यहाँ पे स्क्रीन में दो कॉलम दिख रहे हैं, रीऑर्डर क्वांटिटी और मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी। यदि आप टैली खोलते हैं, अगर इससे ज़्यादा कॉलम दिखता है तो इसको आप Alt+R press करिएगा, दो बार करिएगा तो एक बार अगर शो करेगा तो हाइड हो जाएगा, अगर हाइड होगा तो शो हो जाएगा, और दूसरा Alt M करिएगा। ये एडवांस लेवल का Reorder Level है जो कि हम नेक्स्ट पार्ट में सीखेंगे। आज हमें बेसिक सीखना है तो हम Alt+R और Alt+M press करके उन सारे कॉलम को हाइड कर देते हैं। आज हमें इस वीडियो में रीऑर्डर क्वांटिटी और मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी के बारे में समझना है। तो हमने कीबोर्ड का रीऑर्डर क्वांटिटी 10 पीस कर दिया। रीऑर्डर क्वांटिटी का मतलब होता है कि अगर आपका कीबोर्ड 10 पीस से नीचे होता है, 10 पीस से नीचे, ध्यान से समझिएगा, तो टैली हमें इन्फॉर्म करेगी कि आपका स्टॉक कम हो रहा है, कम हो गया है, आप आर्डर दीजिए। और कितने आर्डर होने चाहिए, कम से कम 10 पीस। ओके, ये 10 पीस। तो हम स्कैप से बाहर जाते हैं और <clears throat> फिर से हम एक डिस्प्ले पे जाते हैं और यहाँ से स्टेटमेंट ऑफ इन्वेंट्री और रीऑर्डर स्टेटस है, यहाँ पे क्लिक करते हैं और कंप्यूटर पार्ट्स पे देखते हैं तो यहाँ पे भी रिपोर्ट दिखा रहा है कि हमारे पास कीबोर्ड इस समय क्लोजिंग स्टॉक के रूप में 50 पीस है, नेट अवेलेबल है, नेट अवेलेबल 50 पीस है, reorder quantity reorder level 10 piece हमने सेट किया वही दिखा रहा है, मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी 10 पीस, यानी सब कुछ सेम है वही है। अब हम कुछ स्टॉक आइटम हम बेच के देखते हैं कि रिपोर्ट क्या होता है। तो हम स्कैप करते हैं और अकाउंटिंग वाउचर्स पे जाते हैं, एफेक्ट में और पार्टी नेम में कैश चुनते हैं और सेल लेते हैं और कीबोर्ड हम यहाँ से कीबोर्ड आर्डर नंबर अभी यूज नहीं करना है। यहाँ से हमने 45 पीस कीबोर्ड 500 रुपये के हिसाब से इसको हमने सेल कर दिया और इसको हम सेव कर लेते हैं। सेव करने के बाद फिर से हम जाके देखते हैं डिस्प्ले में स्टेटमेंट ऑफ इन्वेंट्री और रीऑर्डर स्टेटस पे जाके देखते हैं तो हमारे सामने ये रिपोर्ट सामने आएगी। 5 पीस आपके पास बचा हुआ है, नेट अवेलेबल 5 पीस है, Reorder level 10 पीस हुई, यानी 60 फॉल आपके पास 5 पीस है, यानी 5 पीस 10 पीस Reorder level है। तो आप देख सकते हैं 5 पीस आपका बचा हुआ है, मतलब 60 पीस कमी है। फिर मिनिमम रीऑर्डर क्वांटिटी हमारा 10 पीस है, तो order to be place 10 piece, यानी 10 पीस स्टॉक आइटम का ऑर्डर होना चाहिए। तो चलिए हम इस 10 पीस को हम ऑर्डर दे देते हैं, देखते हैं क्या सिचुएशन होता है। फिर इसके बाद हम स्कैप करते हैं, फिर हम ऑर्डर वाउचर्स में जाते हैं और सॉरी ऑर्डर वाउचर्स में या इन्वेंट्री वाउचर्स में जाके Alt+F4 press करते हैं तो परचेज ऑर्डर खुलता है। पार्टी नेम में हम रवि चुनते हैं, हमारा सप्लायर है, ऑर्डर नंबर हमने 1 दिया, परचेज अकाउंट, कीबोर्ड और ड्यू ऑन में डेट वही रहने देते हैं। 10 पीस का हमने ऑर्डर दिया 500 के हिसाब से, कंट्रोल ए से हमने सेव किया। अब जाके फिर से रिपोर्ट देखते हैं, डिस्प्ले स्टेटमेंट ऑफ इन्वेंट्री और रीऑर्डर स्टेटस में जाते हैं तो देखते हैं तो हमारे पास 5 क्लोजिंग स्टॉक है, परचेज ऑर्डर पेंडिंग है, अभी हमारे पास आया नहीं है, तो हमारे पास 15 पीस। देखिए यहाँ पे सिचुएशन क्या है, 5 पीस तो हमारा फिजिकल के रूप में है, लेकिन 10 पीस अभी हमने ऑर्डर दिया, हमारे पास आया नहीं है, लेकिन जो रीऑर्डर स्टेटस रिपोर्ट है उसको जोड़ दिया है। तो अब हमारे पास कोई भी शॉर्टफॉल नहीं है और कोई भी ऑर्डर प्लेस करने की ज़रूरत नहीं है। अब हम थोड़ा सेल ऑर्डर भी दे के देखते हैं क्या रिपोर्ट जनरेट होता है। और <clears throat> accounting vouchers में जाते हैं, इन्वेंट्री वाउचर्स, अकाउंटिंग वाउचर्स, कहीं पे भी जाके Alt F5 press करते हैं तो सेल ऑर्डर हमारे सामने खुलता है। ये सेल ऑर्डर खोलने के बाद हम किसी को सेल ऑर्डर देते हैं। मान लीजिए एक लेजर बना लेते हैं श्याम नाम के, श्याम नाम का एक लेजर हमने बनाया और यहाँ से सन्ड्री क्रेडिट डेप्टर्स और इसको सेव कर लिया और इसको सेव कर लिया, आर्डर नंबर ये दिया, सेल का लेजर है कीबोर्ड, और हमने इस कीबोर्ड को हमने सपोज करिए 25 कीबोर्ड का हमने आर्डर दिया 500 रुपये के हिसाब से, एड प्लस से कंट्रोल ए से सेव करके। अब फिर से हम रीऑर्डर स्टेटस देखते हैं, डिस्प्ले में जाते हैं, inventory statement of inventory, reorder status में देखते हैं तो देखिए ये रिपोर्ट हमें शो कर रहा है। क्लोजिंग स्टॉक 5 फिजिकल के रूप में हमने ऑर्डर दिया 15, लेकिन सेल ऑर्डर ड्यू है 25 पीसेस, यानी 10 पीसेस की कमी है। कैसे? 15 पीसेस दोनों है, 25 पीसेस आपने ऑर्डर दे दिया तो 25 में से 15 घटा तो 10 पीसेस। Reorder level 10 पीसेस है, शॉर्ट फॉल आपके पास कितना है 20 पीसेस। कैसे? 10 पीस तो रीऑर्डर लेवल का है और 10 पीस की कमी यानी 20 पीस का हमें ऑर्डर देना पड़ेगा और ऑर्डर टू बी प्लेस्ड और हमें 20 पीस का ऑर्डर देना। मुझे ऐसा है कि ये चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। आप एक दो बार प्रैक्टिस करके इस चीज़ में आप इसमें एक्सपर्ट हो सकते हैं। एडवांस लेवल का जो रीऑर्डर स्टेटस होता है, कैसे एंट्री करते हैं, इसको हम नेक्स्ट पार्ट में बनाएंगे। इस पार्ट में इतना ही। ये वीडियो कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। यदि वीडियो पसंद आई तो लाइक करिएगा, दोस्तों के बीच में शेयर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और मेरी वेबसाइट www.idealtechnical.in, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, विजिट करना बिल्कुल मत भूलिएगा, जहां पे मेरी सारी वीडियो को आप देख सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.